वीडियो सोशल मीडिया पर जम कर वाइरल हो रहा है और जब आपको इसके पीछे की कहानी पता चलेगी तो आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएगे आप अंदर से हिल जाएगे वीडियो में एक पिता गूल में उनका 14 साल का बेटा लाचार पिता उसे एंबुलेंस बिलेक पर दरदर भटकते रहे लेकिन बड़े अस्पताल उन्हें अपने हाथ खड़े कर दी इसके बाद बच्चे की तर्द से तरब तरब कर जान चलिए और ये दरदना घटना वाज़ेवाद की लिए याकूब का बेटा शावेज आच्वी क्लास में पढ़ता था एक सितंबर को वो अचानक अजीबो गरीब हरकते करने लगा उसे पानी देखने से डर लगने लगा खाना पीना उसने अचानक बन कर दिया और कभी-कभी वो कुटे के भौकने जैसी आबाजे भी नुकालने लगा बच्चे के हालत देख परिवार वालों में उसे अस्पताल लिग अचाया तो पता चला कि उसे कुछ समय पहले किसी कुट्टे ने काटा था कुट्टे के काटने का इंफेक्शन बच्चे के पूरे शरी में फैल चुका था जिसकी वजह से उसे रैबिस हो गया था और इसकी यह हालत हो गए बच्चे को डेड़ महीने पहले एक कुट्टे ने काट लिया था बच्चे ने डर की वजह से ये बात अपने घर में नहीं बताई